In today's class we will discuss simplification. अब अगर हम बात करें सिंप्लीफिकेशन की, तो सिंप्लीफिकेशन में, अ, मेनली होता तो ये है कि आपके पास एक एक्सप्रेशन गिवन होता है, एक एक्सप्रेशन आपके पास given and you solve the expression and give a single answer. But अगर हम बात करें CSAT की, तो CSAT में ऐसे क्वेश्चंस नहीं आते। CSAT के अंदर ऐसे क्वेश्चंस नहीं आते हैं। CSAT में सिंप्लीफिकेशन के कौन से क्वेश्चन आते हैं कि वर्ड प्रॉब्लम्स आती है। और you can say कि अगर आपने इस बार का भी पेपर देखा है, जिन जिन स्टूडेंट्स ने इस बार का पेपर देखा है 2021 का, तो उन्होंने देखा होगा कि आज जो क्वेश्चंस है कैसे हैं, स्टेटमेंट है, स्टेटमेंट के अंदर पता ही नहीं चल रहा कि क्या करना है। ठीक है, जिन स्टूडेंट्स ने प्रैक्टिस की हुई है वो इजीली कर लेंगे। मीन्स what कि कुछ लॉजिकल क्वेश्चंस आपको देखने के लिए मिलते हैं, लॉजिकल क्वेश्चंस आते हैं एग्जाम के अंदर। ठीक है, अब उसके अकॉर्डिंग आपने देखना है कि उस पर्टिकुलर क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करना है। You can say कि, अ, जो सिंप्लीफिकेशन की वर्ड प्रॉब्लम्स मैं करवा रही हूँ, कुछ लोग उसको कंसीडर करते हैं this is arithmetic reasoning. Arithmetic reasoning क्यों कहते हैं? रीजन बीइंग कि यहाँ पे जो क्वेश्चंस हैं उसके अंदर अर्थमेटिक का कंसेप्ट तो यूज हो रहा है, ऑब्वियसली मैथमेटिकल कंसेप्ट आपका यूज हो रहा है, बट वहाँ पे लॉजिक ज्यादा यूज हो रहा है, आपका लॉजिक ज्यादा यूज हो रहा है। तो जो स्टूडेंट लॉजिकली स्ट्रोंग है वो इस तरह के क्वेश्चंस को इजीली कर लेते हैं। और आप ये मान के चलो आपके 8 से 10 क्वेश्चन 80 के अंदर से, 80 क्वेश्चन का आपका पेपर होता है, ठीक है, 80 के अंदर से you can expect 8 to 10 questions like this. Okay, अब यहाँ पे बात आ रही है कि हाँ जी जो क्वेश्चंस आएँगे, अब एज इट इज तो स्टेटमेंट मैं भी नहीं बता सकती कि क्या स्टेटमेंट होगी, बट जो सिंप्लीफिकेशन पे क्वेश्चंस बनते हैं, जो क्वेश्चंस सिंप्लीफिकेशन पे बनते हैं बेसिकली वो किसमें से आते हैं, या तो उसके अंदर फ्रैक्शन का कंसेप्ट यूज हो रहा होता है, क्या होता है, there may be fraction concept, okay, और there may be some equational questions. Equational question means what कि जो स्टेटमेंट है, स्टेटमेंट को पढ़ के, जो है आप जब स्टेटमेंट को रीड कर रहे हो, इन that case आप उसके अकॉर्डिंग इक्वेशंस बना लेते हो एक्स वाई के फॉर्म में, ठीक है, और जब आपके पास में इक्वेशन बन जाती है फिर आप उसको सोल्व कर लेते हैं and then you find out the answer. Okay, तो इस तरह के क्वेश्चंस भी आ जाते हैं जो कि इक्वेशन के ऊपर बेस्ड है। और कैसे क्वेश्चंस आ जाते हैं, और क्वेश्चन आ जाते हैं आपके स्क्वायर स्क्वायर रूट पे बेस्ड क्वेश्चन आ जाते हैं। हाँ जी, स्क्वायर स्क्वायर रूट पे बेस्ड क्वेश्चन आ जाते हैं स्टेटमेंट की फॉर्म में, तो वो भी आपके इसके अंदर इंक्लूड हो जाते हैं। और कैसे क्वेश्चन आएँगे, अब देखो परसेंटेज हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं, तो कुछ ऐसे भी, अ, कंसेप्ट आ जाते हैं कि पूरी स्टेटमेंट के अंदर कहीं ना कहीं कुछ परसेंटेज से रिलेटेड यूज हो रहा होता है, but that is a logical question. Okay, तो उस केस के अंदर परसेंटेज का कंसेप्ट हो सकता है, रेशियो एंड प्रोपोर्शन का कंसेप्ट हो सकता है, and there are some miscellaneous types also.
ओके, दैट मीन्स कि जब हम सिंप्लीफिकेशन करने लगते हैं उससे पहले आपके ये सारे कंसेप्ट्स क्लियर होने चाहिए। अगर आपके ये वाले कंसेप्ट्स क्लियर हैं तो उस केस में आप ये मान के चलो कि एट क्वेश्चंस तो आपके पक्के हैं, ठीक है। और जो ये एट क्वेश्चन है इसी के बेस पे लोग डिसाइड करते हैं कि पेपर का लेवल क्या था, पेपर का लेवल क्या था। क्योंकि अगर जो इन जो लॉजिकल क्वेश्चंस को सॉल्व कर लेता है वो कहेगा कि इजी पेपर था, बट लॉजिकल क्वेश्चन है, अगर हमें लॉजिक नहीं मिल पाया तो इन दैट केस हम क्या कहेंगे कि पेपर टफ था। सिंपल इतना सही है। तो लॉजिकल क्वेश्चंस पे सभी ने प्रैक्टिस करनी है, जहां से भी आपको लॉजिकल क्वेश्चंस मिलते हैं उन पे प्रैक्टिस करेंगे। ओके, सो स्टार्ट करें। अभी तक किसी का रिप्लाई नहीं आया कि हाँ जी आवाज प्रॉपरली आ रही है। देखिए स्टार्ट करें। आज के क्लास के अंदर बेसिकली हम क्वेश्चंस ही डिस्कस करने वाले, only I will discuss questions. Okay, और सभी ने साथ साथ में क्वेश्चन को सॉल्व करना है, मेरे सभी ने साथ साथ सॉल्व करना है। सभी अपना पेपर पेन लेके बैठेंगे, सभी क्लास के अंदर पेपर पेन लेके बैठेंगे, सभी ने क्वेश्चंस को सॉल्व करना है, बिकॉज लॉजिकल क्वेश्चन है। थोड़ा सा आपने भी देखना है कि क्या मेरा लॉजिक बिल्ड हो रहा है, मेरा लॉजिक बिल्ड हो रहा है इसके अंदर। ओके, सो देखिए जैसे फर्स्ट क्वेश्चन है, यहाँ पे एक क्वेश्चन है आपके पास में स्क्रीन पे, क्या है यहाँ पे question, in a class there are eighteen boys. मैं ये नहीं कहूंगी कि एज इट इज क्वेश्चन आएगा एग्जाम के अंदर, बट यहां से हमारा थोड़ा लॉजिक क्लियर हो जाएगा, हमें लॉजिक बिल्ड करना आ जाएगा कि ऐसे क्वेश्चंस को कैसे हमने सॉल्व करना है। ओके, यस मोनिका, तो देखिए क्या है, in a class there are eighteen boys. Class के अंदर कितने बॉयज हैं, एटीन बॉयज है who are over 160 centimeter tall. If these constitute three fourth of the boys, अब देखो थ्री फोर्थ, थ्री फोर्थ उसने कहा है, दैट मीन्स कि फ्रैक्शनल टाइप्स क्वेश्चन आ रहा है हमारे पास में, ठीक है। And the total number of boys is two third of the total number of students in the class. Then what is the number of girls in the class? Girls कितनी है? This is the question. अब जैसे ही मुझे मिला क्या, in a class there are eighteen boys who are over one sixty centimeter tall. तो जो ये एटीन है, बिल्कुल आराम आराम से आज की क्लास के अंदर बिल्कुल स्लो चलेंगे हम, ठीक है, क्योंकि बार लॉजिक बिल्ड आना होना चाहिए आपका। क्या कहा उसने, एटीन बॉयज हैं who are over one sixty centimetre tall. अब इन एटीन बॉयज की डिटेल आपके पास में कहां पे गिवन है, दिस इज द डिटेल। क्या कह रहा है, if these constitute three fourth of the boys, that means this value is equal to three fourth of boys and this is given as eighteen. पहले ये देखो, ये लाइन इस पर्टिकुलर स्टेटमेंट से क्या हम ये बना पा रहे हैं? बिल्कुल सिंपल था। क्या कहा है कि ये 18 बॉयज हैं और वो क्या है, 3/4 है किसका, बॉयज का। ओके, सो यहां से मुझे क्या मिल जाएगा, कैंसिल आउट किया, b is equal to 24, that means कि टोटल बॉयज कितने हैं, 24 है। ओके, अगर क्वेश्चन होता कि टोटल नंबर ऑफ बॉयज कितने, then our answer is 24, but question में आगे भी कुछ गिवन है, क्या है, and the total number of boys, total number of boys is 2/3 of total number of student in the class. अब टोटल नंबर ऑफ बॉयज कितने हमारे पास में, 24, and these 24 are is equal to what, 2/3 of the total number of students in the class. Okay, तो यहां से अगर हम देखें तो टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट्स कितने बन गए, total number of students are 36, total number of students हैं 36, बॉयज कितने हैं 24, एंड व्हाट इज आवर क्वेश्चन कि गर्ल्स कितनी है, सो गर्ल्स कितनी आ जाएंगी, this will be 36 minus 24, that means 12 girls. कोई डाउट? हाँ जी, कोई डाउट किसी को? अब इसी को दूसरे तरीके से भी, अब मैं ये नहीं कहती कि सभी का नजरिया एक जैसा होता है। क्वेश्चन को जब आप रीड करते हो, if you are, uh, 50 students in that case, जो 50 स्टूडेंट है सब कुछ डिफरेंट सोच रहे होंगे, सभी के माइंड में कुछ डिफरेंट कैलकुलेशन चलती है। अब जैसे ऐसे भी इसको कर सकते हैं, यहाँ पे क्या क्या है, 18 boys who are 160 centimetre number of students की, दिस इज 36। ओके, दोनों केसेस में 36 बन रहा है। अब उसने कहा है कि गर्ल्स कितनी है, बॉयज कितने हैं। अब उसने यहाँ पे क्या कह रहा है कि, uh, if the they consider 3/4 of the boys, 3/4 क्या है, बॉयज है, दैट मींस कि 1/4 क्या है, 1/4 क्या है, गर्ल्स है। 1/4, इसका 1/4 करेंगे, सॉरी uh, यहाँ पे क्या कह रहा है कि constitutes the 3/4 of the boys and the total number of boys is 2/3। Total number of boys कितने हैं, 2/3 है। बॉयज कितने हैं, 2/3 है, दैट मींस गर्ल्स कितनी है, 1/3 है। तो गर्ल्स कितनी आ गई इसकी, 1/3, 12। सो ऐसा नहीं है कि एक क्वेश्चन एक ही मेथड से सॉल्व होगा। जब लॉजिकल क्वेश्चंस एग्जाम में आते हैं देन आप डिफरेंट डिफरेंट लॉजिक्स वहां पे लगा सकते हो। ओके, सो नेक्स्ट माइनस कर देती हूँ, ठीक है। तो वैल्यू कितनी आ जाएगी आपके पास में, 1/24। So your answer will be 1/24।